RHS similarity Criteria कि क्या मतलब है कि R क्या होता है right angle triangle और H hypertonius और H क्या होगा side तो अगर अगर दू right angle triangle है तो RHS similarity criteria क्या कहता है कि अगर दू right angle triangle है और उनमें से डेफिनेतली ये बात तो क्या है कि दोनों का एक angle right angle होगा यानि 90 degree के और जो hypotunious है दोनों triangle का कि एक triangle का hypotunious दूजे triangle के hypotunious के equal होगा और एक side one side of triangle is equal to the is proportional to the one side of other triangle तो क्या होगा कि वो दोनों ट्राइंगल क्या होंगे होंगे तो हेलो स्टूडेंट्स में आपका स्वागत है और आज की क्लास में हम डिसकस करेंगे और है तो अगर हम फॉर्म ले तो क्या होगा राइट एंगल है यानि नानी दिकवरी और है क्या होगा हाईपर्टीनियस तो है हैं और हैस क्या होगार्ट ये दो राइट एंगल ट्राइंगल है की ये कि यो भी वाई और देवे च्वाट प्यक्तिम दिए ओसमें नानीट डिगूर्ट छ congressional और एक और राइट एंगल त्राइंगल है PQR और इसमें Q क्या है 90 डिग्री है तो यह सिंपलेटी क्राइटीरिया कहता है कि हाइपोट्यूनियस हाइपोट्यूनियस और वन ट्राइंगल ए निगे की त्रैंगल होंगे एक more टू को है एकमरीग्राइंगल गाटूनियस और ये ओनों केश के हैं एकंपnocण Bris दोनो राइट एंगल ट्राइंगल हैं इसमें क्या है एंगल B equal to 90 डिग्री और इसमें है एंगल Q equal to 90 डिग्री अब आप इस ट्राइंगल को लिखेंगे कैसे की A B C इसमें यह हमें करना है प्रूब और गिवन क्या है इसमें एंगल B equal to angle Q equal to 90 डिग्री और हाइप इसमें क्या है एसमें प्रपेंडिकुलर के सामने वाली साइड तो इसमें क्या है A C hypotenuse है और इसमें PR hypotenuse है तो क्या है कि A C upon hypotenuse क्या होगा ट्राइंगल ABC में A C और ट्राइंगल PQR में PR तो A C upon PR equal to और A B upon PQ यह हमें प्रूब करना है नहीं यह हमें गिवन है यह हमें दिया हुआ है और हमें प्रूब क्या करना है प्रूब करना है त्राइंगल ABC त्राइंगल PQR अज़ इसको ट्राइंगल बी कहा राइट एंगल है और ईसमें एंगल क्यू है वो राइट एंगल है तो इसलिए टैंगल एबीची इसे मिले क्विखेंग टैंगल तू icy किया हुआ है अब देखे यह अब देखिकलु इसको हम chache sus pap को करेंगे से साइड एंगल साइड और साइड एंगल कहां क्या होना चाहिए इंकलूडड एंगल कौन सा होता है कि इसमें एंगल बी अगर इंकलूडडड एंगल होगा तो उसकी साइड दोनों कांशी होंगी की AB और BC तो एंगल भी इंकलूड़ेड़ है जहां भी दोनों में common है और इसी तरह एंगल क्यू जो है वो जब ही इंकलूड़ेड़ होगा जब उसकी दोनों साइड जो प्रपोर्शनल होंगी वो होगी ती क्यू और qr यहां angle q दोनों में common है तो इसमें हमें क्या prove करना है हमें prove करना है कि ab upon pq equal to bc upon qr देखें included angle है यहां b common है यहां भी b है यहां q यहां भी क्यों है तो यह हमें basically statement क्या है और है तो इस इन टू राइट एंगल ट्राइंगल राइट एंगल राइट एंगल राइंगल यहां लिख दें आप राइंगल्स हाइपोट्यूनियस हाइपोट्यूनियॉस हाइपोट्यूनियस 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 पर ट्रैंगल और दोनों ट्रैंगल कौन से है राइट अंगल ट्रैंगल है अब इसमें गिवन क्या है कि ए एब बीजिट और पी चूट इसे दिग्री नाइंटी डिग्री तो गिवन क्या है गिवन है तू राइट अंगल , अंगल , अर और कई कोँ से है ? लाइगल ABC और राइंगल PQR और इसमें क्या है कि अगल V इक्वल टू ऑ अंगल Q एक्वल टू 90 डिए एंगल भी और एंगल की जो है 90 डिए और है इसमें क्या होगा एसी और इसमें होगा पी आर यानि एसी अपाउं पी आर इस इक्वल टू प्रूब वन साइडेड एंड एबी अपाउं पीक यह है गिवन और ट्रूब क्या करना हमें थी ट्राइंगल एबीची इस देड़ेंगल ट्राइंगल पीक्यू आर यह किसी प्रूब हुआँ से से और तो एस के लिए इंक्लूडेड एंगल जब होगा है कि जो दोनों साइड आएंगी उनमें जो एंगल है यानि यह जासे एंगल भी है और एंगल क्यू है यह दोनों होने चाहिए तो इसका क्या मतलब है कि दोनों जगे कॉमन है और यह कॉमन तो प्रूब हम इसका करेंगे तो गिवन क्या आए आएगे अपोन पि आप इस उकल टो एफी अपन यह क्या है यह गिवन करेंगे दोनों साइड और स्क्वेर स्क्वेर करने पर क्या आएगर यह सी अपॉन पीयार यानि एसी का स्क्वेर और पीयार का स्क्वेर इक्वल टू एबी का स्क्वेर और इसको हम लिख सकते हैं कि एसी स्क्वेर अपोन पी आर स्क्वेर में और इकवल तू अपोन इप्वूर उप्वूं अब एचे और पी आर क्या है ये है यानी ट्रेंगल एजिसी में ए है हाइपुटुनेज र ट्रेंगल पीक्यो आर में नीट यनी20 ran ise महा भी स्क्रुश्ध और यह क्व्या ओर्त Bible arde स्वड़़्ि स्क्राइब लफ्ट साइड में आप देखें तो एच स्क्राइब और इसका पर्पेंडिवूर क्या है ट्रेंगल ABC में यानि इसको लेख सकते हैं कि AB स्क्वेर प्लास बीसी स्क्वेर यहीं एडी स्क्वेर तो पर्पेंगे कुलर क्या हुआ ट्राइंगल एडी सी में ऐबी स्क्वेर प्लास बेस बिसी स्क्वेर और अपन में क्या है पी आर यानि प्द क्या है पर्पेंडिकूलर क्या है PQ तो PQ का स्क्वेर और BC यानि बेस क्या है इसमें ट्रेंगल PQR में QR तो QR का स्क्वेर और इसको अब आप देखिए यहां पर कि AB और BC तो आपने एक रून पढ़े होंगे लास क्लास में पंपोनेंट और डिविदेंड तो उसमें क्या होता है कि A A upon B equal to C upon B होगा तो A plus C upon B plus D और A minus C upon B minus D तो यहां आप देखिए इस equation में और इस equation में तो AB यानि A क्या है आप मान देजे AB का whole square और B क्या है PQ का whole square तो C क्या है और C होगा BC का whole square और D क्या होगा QR का whole square अब तो यह कौन सी equation बनती है A upon B equal to A plus C equal to B plus D इसकी हमें जरुवत ही नहीं है तो हमें क्या और तो यह किसके equal होगा यानि A plus B equal to इसकी हमें जरुवत नहीं है equal to A plus C upon में B plus D तो यह किसके equal आएगा C upon B और C क्या है BC का whole square upon में QR का whole square और इसको adjective दिख देंगे तो AB का square upon PQ का square तो अब यहां से आप करना चाहेंगे कि दोनों साइब square कर देंगे तो इसकी value आजाएगे square root लेकिन वो तरीका है गलत आप square root के चक्कर में ना पढ़ें और इसको देखिए कि BC अपन क्यू आर का whole square इसको हम ऐसे लिख सकते हैं इक्वल टू यह भी अपन पी क्यू का हूल स्केर तो वहां से क्या है यानि BC अपन क्यू आर का whole square माइनस ए भी अपन में पी क्यू का होल स्केर एक्वल टू जी रू तो यह किसका फार्मुला बन जाता है ए स्क्वेर माइनस वी स्क्वेर और वह क्या होगा है ए पलस भी और ए माइनस भी अब ए पलस भी यह नहीं BC अपन प्यू आर प्लस ऑल्विग अपन पी किव है इन्टो में कैंदी इस अपन प्यू आर माइनस में ए भी अपन पी त्यू इसके एक्वल है जीरो के, तो दोनों की अलग-अलग value निकालेंगे, तो एक से तो आएगी, bc upon qr, minus k, ab upon pq, ये value हो जाएगी, neglect, क्योंकि sides कभी भी negative में नहीं होंगे, और दूसरी value के आएगी, bc upon qr, equal to, ये minus का side जाकर हो जाएगा, plus का, ab upon pq, तो ये ही करना था, आमें, प्रूव, यानि, ab upon me, pq, equal to, bc upon me, qr, तो यहाँ, क्या है, अगर, कि triangle, abc, is similar to triangle, pqr, क्योंकि, आप देखिए, कि angle b, equal to angle q, यानि, a, angle b, और angle q, दोनो 90 degree है, अब, sas में, इसकी included side चाहिए, तो इस सांग में, आप देखिए, a, b, यानि, angle b, के साथ included है, और ये, bc, ये भी included है, यानि, a, b, और bc, तो यहाँ, 20 दोनों जगए है, और q, q, दोनों जगए है, तो ये किसे होगा, side angle, side से, ये क्या हो जाता है, triangle e, b, c, d, e is similar to triangle, p, q, r, hans, true, ये करना का है, true, तो ये थी, RHS similarity criteria for similarity of triangles, कि अगर दो right angle triangle हो, तो एक triangle का hypotenuse, और एक side, दूसे triangle के hypotenuse, और एक side के एक पर होगी, और ये हमें प्रूव के से करना है, side angle, side से, तो उमीद है कि ये क्लास आपके समझ आई होगी, और अगर ये क्लास आपके समझ आई है, तो आप इस क्लास को अपने दोस्तों के साथ share कर सकते हैं, और अगर आपका कोई question है, तो आप वो question comment के ज़री हमसे, पूछ सकते हैं, अब next class में हम करेंगे exercise 6.3 के examples, इससे पहले वाली class में जो उसमें भी हम नहीं, उसमें भी ये का था कि हम next class से करेंगे, लेकिन ये क्या है, कि ये RHS criteria जो है, वो exercise 6.3 में use होगा, तो ये एक बार discuss करना जरूरी था, तो अब मिलते हैं आप से next class में जहां प और उससे next class में हम करेंगे exercise 6.3 को complete और उसके साथ ही ये chapter भी complete हो जाएगा